हम कक्षा नोवी में साहयग वाचन किताब में पढ़ेंगे कृतिका किताब से पाठ का सार माठी वाली की कहानी पाठ है माठी वाली बूरी माठी वाली पूरे सहर में लाल मिट्टी बाट रही होती है और उसका जीवन उसी से चलता रहता है वह अपने घर के लिए भी रोटी उसी से कमाती है घरों में लाल मिट्टी लिपाई पुताई के काम आती है मिट्टी के कनस्तर में रखकर वह घर घर जाकर मिट्टी बेचती है और रोटी को भी गन्दे कपड़े में बांध लेती है सिर पे और अपना माटी के लिए देने के लिए निकल जाती है फिर है जब घर पहुचती है वहाँ पर माटी देने के लिए तो वहाँ मकान मालक उसको चाय पीने को देती है उसे पीतल के गिलास में चाय देती है कहें में देती है पीतल के गिलास में तो वह चाय फूक फूक का सुड़कने रखती है और कहती है कि ऐसे पीतल के बरतन पुराने बरतन आजकल कहां लोग पुराने चीजों की कदर करते हैं और कहती है कि जिनके पास जमीन संपत्ती होती है उन्हें ठिकाना नहीं मिल जाता, लेकिन माटी वाली जैसे बेघर है जै लेकिन जिनके पास नहीं है बेगर, जैसे विचारी माती वाली, बाल मजदूरों का क्या होगा, अब उसकी मन में ये question, उगद मीली जो, थो प्रस्ट के लिए पास कि उसका पती के लेकिन आज माटी वाली प्याज भी खरीद कर लाई थी रोज बहर रोटी बस लेकर आजाती थी लेकिन आज बहर प्याज लेकर आई साथ में कि मैं अपने पती को आई रोटी और प्याज के साथ दोंगी अभी रोटी सू कि लाती थी तो वो रख लेती थी गर म कि मेरे मैं अपने पती के लिए ले जाओ उसको खिला दूंगी लेकिन आज बार खरीद कर प्याज लाइती है और प्याज कुटकर रोटी के साथ दे देगी यह सोच रही थी पर वह घर गई तो उनका पती मर चुका था है यह कहानी यह बेगर इस तरहीं की है और बहुत ही मर में इस परशी कहानी है मन को छू जाने वाली अब हम देखेंगे कि फिर वहां पर एक तीरी बांद है उस गाओ में तो तीरी बांद से लोगों को उजाड़ दिये जाता है घर गिरा दिये जाते हैं है ना तो लोगों के घर उजड़ जाते हैं और तीरी बांद से उजड़ कुम्हारे पास, और वे, साहब पूछता है वहाँ पर जो जाता है देखरें के लिए, कि तुम्हारे पास क्या प्रमाण है, इसका कोई प्रमाण है? उसने कहा नहीं, तो उसे कोई भी मदल नहीं मिलती, और वहां से वह लोग की अपरा तप्री होने लगती है और घर चोगर भागने लगते हैं तिहरी बान भरने लगता है और निचले भाग में बने शमसान टूबने लगते हैं मानसिक रूप से माटी वाली विक्षिप्त हो जाती है और कहती है अपने मनी मन कि गरीब आदमी का शमसान कभी नहीं उजड़ना चाहिए अब हम इस वाक्ति का इसमें बताया है कि क्या है फिर है अब प्रस्णों के अभ्याद कि भूक मीठी की भोजन से क्या भी प्राय है भूक मीठी की भोजन से क्या भी प्राय है तो उत्तर है इस प्रस्ण में यह है कि भोजन लोग भोजन लोग नीठा या उससे नहीं होता इस प्रस्ण में यह या से इस प्रस्ण होता है कि भोजन मीठा या स्वाधिस्ट नहीं होता भूख के कारण भोजन स्वाधिस्ट या भूखा होता है कैसे कि जैसे बताया है भूख या मीथी प्रश्न क्या दिया कि भूख मीथी की भोजन से क्या अभी प्राय है याने भूख मीथी से भोजन का क्या जाए तो उत्तर बताये इस प्रश्न में की भोजन स्वाधिस्ट बनाने से नहीं होता है भोजन हमारी भूख के कारण स्वाधिस्ट लगने लगता है चाहे वह रोटी हो, चाहे साख के साथ हो रोटी और चाहे सूखी रूखी हो, चाहे वह चाय के साथ क्यों नहों? भूख के कारण है किसके कारण है भूख के कारण हमें भोजन स्वादिस्ट लगता है और मीठा लगता है रोटी का स्वाद वास्तविक में भूख बताया है इसमें क्या बता है रोटी का स्वाद वास्तविक में कि हमारी भूख के कारण ही हमें मीठा लगने लगता है वह जाए फिर पुर्खों की गारी कमाई से खरीदी हुई प्रस्म क्या है पुर्खों की गारी कमाई से खरीदी हुई चीजों का हराम के भाव में बेचने को मेरा दिल का वाही नहीं देता है इस कथन से क्या भाव विस्वस्थ है कि हमारे पुर्खों के समय इतनी सुविदा नहीं थी उन्हें हर चीज पाने के लिए बहुत ही मेहनत करनी पड़ती थी और उस समय आदमी आमदनी भी कम होती थी और आवशक्ता भी पूरी करना पड़ती थी तो यह आवशक्ताओं को पूरा करना भी कठिन था उसके बाद भी उन्होंने गाड़ी कमाई से बचा कर अपनी गाड़ी कमाई से बचा कर अने कलात्मक बस्तुएं एकत्र की हुई थी और आने वाली पीड़ी के लिए उन्होंने यह संदेज देना चाहरे थे कि पैसे की बचर लगन और बचत करना पड़ता है कैसे होती है महनत या कैसे लगन और बचत का पता चलता है अब हम पढ़ेंगे प्रेस्ट में किस मजबूरी को डरसाता है उत्तर है माटी वाली का रोटियों को गिनना बताता है कि वह बहुत गरीब है और वह रोज कमाती है और खाती है और उसे अपने बुढ़े पते के लिए भी रोटी लेकर जाना पड़ता उसका भी पेर भरना पड़ता है इसलिए उसे हिसाब लगाती रहती है फिर है गरीब आदमी का संसान नहीं उजड़ना चाहिए इस कथन से क्या आशा है इस कथन से आशा है कि गरीब आदमी एक स्थान से दूसरे स्थान के लिए बार बार सक्षम नहीं होता है वह एक इस्थान से दूसरे इस्थान बचने में समर्भ नहीं रहता। इसलिए उसकाई गर नहीं उजड़ना चाहिए और मारा मारा फिरता है उसके रहने के लिए इस्थान जहाँ जिस स्थान में रहता है उधर की मिट्टी बार-बार खराब हो जाती है। और उसको बार-बार मकान पनाना पड़ता है अतर उसने कहा कि उसे सांस लेने का अधिकार है होना चाहिए और उसे अंतिम्यात्र तक वहीं रहना चाहिए जहांवर मूलनेवाद कर रहा होता है यह प्रस्णा आपको